कन्या राश शिवालों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है, हमारे इस यूट्यूब चैनल पर दोस्तों, आप सभी को बता दें, नौ देवी देवताओं ने आपके घर को घेर लिया है, आखिर क्यों? सच्चाई सुनकर आपका भी पैरों तले जमी खिसक जाएगी, जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें, आज शाम के तीन बच कर दस मिनट के बाद, आप सभी के जीवन काल में यह नौ देवी देवताओं बहुत बड़ा चमतकार करने वाले, जी हाँ दोस्तों, आपको अपनी आँखों पर यकीन नहीं होगा, लेकिन भी दुश्मन आपके रास्ते में काटे खड़े करते थे, अब सब समाप्त होने वाले, और दोस्तों, जीवन में नए मौके आपको मिलने वाले, आज शाम के तीन बच कर दस मिनट के बाद, यह नौ देवी आपको पांच बड़ी खुश खबरी और पांच बड़ा सर्प् जी हाँ दोस्तों, इसी लिए वीडियो को अंत तक ध्यान से देखिएगा, वीडियो शुरू करने से पहले, जितने भी मातारानी के सच्चे भक्त हैं, प्यार भक्त हैं, सर्व प्रथम वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर कीजिएगा, और नीचे दिये गए कमेंट बॉक्स में सच्चे मन, सच्चे ह्रदय भाव से जय माता दी तीन बार लिख दीजिएगा, मातारानी का सीधा अशीरवाद और प्यार आप सभी को प्राप्त होगा, आपके पूरे परिवार को प्राप्त होगा, दोस्तों, जानकारी के लिए बता दें, कल युग में पहली बार इतनी बड़ी और भयंकर चमतकार होने वाला है, आप सभी का जीवन आप पहले जैसा बिल्कुल भी नहीं रहेगा, नौदेवी देवता आपके घर पिछले 15 दिन से आ रहे हैं, और यह आपको संकेत भी दे रहे हैं, लेकिन आप उनके संकेत को नजर अंदाज कर रहे हैं, लेकिन दोस्तों, अब इन नौ देवियों ने आपके घर को घेर लिया है, और अब आपको इनका बात मानना ही पड़ेगा, यह देवी आपको कुछ देना चाहती है, जी हाँ दोस्तों, जो बात आपको आगे वीडियो में पता चलने वाली है, तो वीडियो को ध्यान स कहते हैं, 24 घंटे के अंदर आपका जीवन में कुछ ऐसा बड़ा बदलाव होगा, जिसे सुनकर आपकी आँखों से आंसु निकलेगा, जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, ऐसा ही कुछ आपके साथ होने वाला है, क्योंकि दोस्तों, आपका कुंडली में बहुत बड़ा बदलाव होने जा रहा है, परंतु दोस्तों घबराने वाली कोई बात नहीं है, आपके जीवन में जो भी बड़ा बदलाव होगा, आपके लिए बहुत महत्तो पूर्ण होगा, दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें, अगले 24 घंटे के अंदर आखों से आंसु जरूर बहेगा, परंतु यह आंसु खुशी का आंसु होगा, दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें, जब किसी व्यक्ती को उम्मीद से ज्यादा कुछ मिल जाता है, अचानक किसी व्यक्ती का कोई बड़ा सपना सच हो जाता है, तो वह व्यक्ती के मारे रोने लग जाते हैं, जी हां दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, ऐसा ही होता है, और आपके साथ भी ऐसा ही कुछ होने वाला है, दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें, जिस चीज की आपको उम्मीद नहीं थी, वह चीज आपको 24 घंटे के अंदर मिलने वाला है, बस, आपको इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक देखना होगा, दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें, इस समय ग्रह गोचर आपके पक्ष में बना हुआ है, इसलिए दोस्तों, अब आपको दुनिया का कोई भी ताकत सफल होने से नहीं र पता दें, आज की वीडियो पूरी तरह से आपका ग्रह नक्षत्र के आधार पर आधारित है, जो की दोस्तों, बहुत खास और महत्वपूर्ण है, दोस्तों, पिछले कुछ समय से आप बहुत ज्यादा परेशान चल रहे हैं, लेकिन दोस्तों, अब आपकी परेशानी पूरा अंत तक देखना है, दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें, आज का यह भविश्यवानी 100% सटीक है, क्योंकि दोस्तों, आज का भविश्यवानी ग्रह गोचर के आधार पर निर्मान किया गया है, दोस्तों, अगर आज की यह भविश्यवानी गलत हुई, त दोस्तों, आज रात 12 बजे के बाद एक दिव्यशक्ति आपके घर आने वाली है, यह दिव्यशक्ति आपका जिंदगी पूरी तरह से बदल कर रख देगा, दोस्तों, जानकारी के लिए आप सभी को बता दें, यह दिव्यशक्ति धन से आपको माला माल कर देंगे, आपको रामबान साबित होगा। दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से आपको सबी प्रकार की जानकारियां देने वाला हो। जैसे कि दोस्तों आपके जीवन में कब कौन सा बड़ा बदलाव होगा। इन सभी के बारे में संपूर्ण जानकारी विस्तार से बताएंगे। साथ में दोस्तों आपको कुछ महत्वपूर्ण उपाय भी बताने वाले हैं, जिससे आप अपने जीवन में होने वाली सभी घटनाओं से बच सकते हैं। इसलिए दोस्तों पूरा वीडियो आखिरी तक देखना दोस्तों, आपको हाथ जो महत्वपूर्ण जानकारी में बता रहा हूँ, ऐसा महत्वपूर्ण जानकारी कोई नहीं बताएगा, ये बात आप लिख करके रख लो, इसलिए दोस्तों वीडियो पूरा आखिरी तक तो जिन्दगी भर पच्छत आते रहोगे। इसलिए दोस्तों आप लोगों के लिए इतना महत्वपूर्ण खास वीडियो लेकर आते हैं ताकि आप वीडियो को देख कर अपना जीवन में बदलाव ला सके और आप भी एक अच्छा जिन्दगी जी सके तो दोस्तों इसके लिए आपको पूरा वीडियो देखना होगा। अगर आप पूरा वीडियो देखते हैं, तो मैं आपको इस बात की गारंटी देता, आपका जिंदगी पूरी तरह से बदल जाएगा, आपका जिंदगी में किसी भी प्रकार की कोई दुख नहीं रहेगा, इस बात की गारंटी है, साथ ही दोस्तों, आज रात बारह बजे धन लक्षमी की क्रिपा से आपका जीवन में चार चांद लग जाएगा, दोस्तों, जानकारी के लिए आपको बता दें, धन की देवी माता लक्षमी, ठीक आज रात बारह बजे एक पक्षी का रूप धारन करके आपके घर आएगी और आपको जिंदगी में आगे बढ़ने के लिए आशीरवाद देगी, उसके बाद आपके जीवन में बहुत बड़ा-बड़ा चमतकार होगा, जो भी काम आप करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगा, जो काम आपका सालों से अधूरा पड़ा है, वह काम भी आपका पूरा हो जाएगा दोस्तों, शनिदेव का कोवल आया गुड न्यूज, जी हाँ दोस्तों, बिलकुल सही सुन रहे रहे हैं, शनिदेव का कोवा आपके लिए लेकर आया है, बड़ा गुड न्यूज, जो आपको 24 घंटे के अंदर मिलने वाला है, दोस्तों, अब राज तिलक आपके माथे पर लगने वाला है, जी हाँ दो पूरी तरह से बदल जाएगा, कई बड़ी-बड़ी घटना आपके जीवन में होगा, और कई बड़ी-बड़ी खुश खबरियां भी आपको मिलेगा, जिससे आपका होश उड़ जाएगा, दोस्तों, अब आपका पैरों तले जमीन खिसक जाएगा, ऐसा कुछ आपके जी बड़ी-बड़ी खुश खबरी आपका पिछले 12 साल लो से इंतजार कर रहा है, इसलिए मेरे प्यारे दोस्तों, घर का खिड की दर्वाजा बंद करके पूरा वीडियो अकेले में देखना, ये वीडियो किसी के सामने मत देखना दोस्तों, अब आपका किसमत का जलवा सार पारी दुनिया देखेगी दोस्तों, ये वीडियो आपके लिए राम बान साबित होगा, दोस्तों अगले 24 घंटे तक कोई आपको कुछ भी कहे, परंतु किसी के बातों में आपको नहीं आना है, कोई कुछ भी कहे, लेकिन आपको किसी किसी का बात नहीं सुनना है, क्योंक दोस्तों आप बिल्कुल सही सुन रहे ऐसा ही कुछ 24 घंटे के अंदर आपके जीवन में होने वाला है अब आपके जीवन में टहल का मचली वाला है बहुत बड़ा बवाल आपके जीवन में होने वाला है बहुत बड़ा घटना आपके जीवन में होने वाला है दोस्तों एक एक करके सभी असलियत आपके सामने आने वाला है जी हां दोस्तों सच्चाई सुनकर आपको बहुत बड़ा जटका लगेगा लेकिन दोस्तों हर हाल में यह होकर रहेगा दोस्तों अब दूध का दूध पानी का पानी होगा बहुत बड़ा सच्चाई से परदा उठने वाला है और बहुत बड़ी सच्चाई आज आपके सामने आने वाला है दोस्तों अब आपकी जिन्दगी की सबसे बड़ी खुश खबरी आपको मिलने वाला है दोस्तों अब आपका जिन्दगी में बहुत बड़ा बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा अब आपका जिन्दगी पहले की मुकाबला बहुत बेहतर हो जाएगा क्योंकि दोस्तों आपका जिन्दगी का नया पन्ना ओपन होने वाला है दोस्तों अब आपका जिंदगी का नया शुरुआत होने वाला है दोस्तों अब आपकी जिंदगी पूरी तरह से बदल जाएगा दोस्तों जानकारी के लिए आपको बता दें आप जिस चीज के लिए भगवान से प्रार्थना करते थे वह चीज अब आपको मिलने वाला है क्योंकि दोस्तों आपका प्रार्थना भगवान के द्वारा स्वीकार कर लिया गया है अब आपको यह चीज हर हाल में मिलकर रहेगा दोस्तों भगवान के घर देर होते हैं, अंधेर नहीं और यह चीज अब आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, जब आपको अपने जीवन में बहुत बड़ा बड़ा चमतकार देखने को मिलेगा, जब आपको बहुत बड़ी बड़ी खुश खबरी मिलेगी, दोस्तों जानकारी के लिए आपको बता दें। 24 घंटे के अंदर एक ऐसा चमतकार आपके जीवन में होगा, कि आप देखकर हैरान हो जाएंगे दोस्तों, सितारों ने बहुत बड़ा संकेत दिया है कि अब आपका जीवन में वह होगा, जिसके बारे में आप कभी कलपना भी नहीं किये थे दोस्तों, सोने पर सुहागा होन जी हाँ दोस्तों, आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं, 24 घंटे के अंदर आपको बहुत बड़ा तोहफा मिलने वाला है, इतना बड़ा तोहफा आपको मिलेगा कि आप जीवन भर भूल नहीं पाओगे, दोस्तों, यह तोहफा आपको हर हाल में मिलकर रहेगा, अब आपका जीवन पहले जैसे बिलकुल भी नहीं रहेगा, अब आपका जिंदगी का सितारा चमकने वाला है दोस्तों, वीडियो में आगे और भी महत्वपूर्ण जानकारी आपको बताने वाले हैं, इसलिए वीडियो को पूरा अंत तक देखना, वीडियो को भगा भगा कर अगे तो बहुत पच्छता, क्योंकि दोस्तों, इस वीडियो में जो बातें आपको बताने वाले हैं, आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, और ऐसे में दोस्तों, अगर इस महत्वपूर्ण बातों को आप नहीं सुन पाए, तो आपका जीवन में कोई भी बदलाव न अगर आप चाहते हैं, आपको किसी भी प्रकार की कोई परेशानी ना हो, तो इस वीडियो को पूरा देखना, मैं शैलेंद्र पांडे, आपको यह विश्वास दिलाता हूँ, आप इस वीडियो को अगर पूरा देखेंगे, तो आपका जीवन स्वर्ग जैसा सुन्दर हो जाएगा, किसी भी प्रकार की कोई परेशानी आपके जीवन में नहीं रहेगा, और आपका जीवन का सबसे कीमती चीज आपको मिलेगा, दोस्तों, अगर वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किये हैं, तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें, और नीचे दिये गए कम सच्चे श्रद्धा भाव से, हर हर महादेव जय बाबा भोले नाथ अवश्य लिखें, बाबा भोले नाथ का विशेश कृपा आपके एवं आपके पूरे परिवार के उपर हमेशा बना रहेगा, दोस्तों आपका दुश्मन का जिंदगी अब समाप्त होने वाला है, क्यो दुश्मन के साथ बहुत बड़ा कांड होने वाला है, जिससे आपका दुश्मन का जिंदगी समाप्त भी हो सकता है, इसलिए दोस्तों हम हमेशा आप लोगों से कहते हैं, कभी भी गलत कार्य ना करें, कभी भी किसी के साथ बुरा बरताव ना करें, हर एक इनसान के साथ मि पूरी तरह से बदल सकती है। आपने सुना ही होगा कि भगवान कभी भी किसी भी रूप में आपके पास आ सकते हैं और इस बार वे दो साधारण व्यक्तियों के रूप में आपके घर आने वाले हैं। यह वही क्षण है जो आपकी किस्मत बदलने वाला है और आपको ऐसी ख अब समाप्त होने वाले हैं और खुशियों का एक नया दौर शुरू होने वाला है। आने वाले तीन दिनों के भीतर यह देवता आपके जीवन में तीन बड़े चमतकार लाने वाले हैं। यह चमतकार आपकी सोच से भी परे होंगे लेकिन इनका स्वागत करने के लिए आपको खुद को तयार रखना होगा। इन चमतकारों का पूरा लाब उठाने के लिए कुछ महत्व पूर्ण बातों का ध्यान रखना आवश्यक है। जब भगवान आपके घर आएंगे तो यह ना भूले कि वे किसी भी रूप में हो सकते हैं। यह दो साधारन लोग हो सकते हैं जो आपके दर्वाजे पर दस्तक देंगे यह आपको धन सुख और सम्रिध्ध का आशी देंगे। लेकिन यह तभी संभव है जब आप उन्हें पहचान कर उनका उचित स्वागत करेंगे। ध्यान रखें। जब यह देवता आपके घर आए तो उनके प्रति विनम्रता और आदर बनाए रखें। यह आपकी परीक्षा का समय हो सकता है। इसलिए इस समय आपको अपना आचरण बहुत सावधानी से करना होगा। अब बात करते हैं और आपकी आय के स्रोत बढ़ने लगेंगे। धन की बरकत आपके घर में आएगी और आपकी सारी आर्थिक तंगी दूर हो जाएगी। आपके परिवार में शान्ती और प्रेम का माहौल बनेगा। जो भी पारिवारिक विवात चल रहे हैं, वे समाप्त हो जाएंगे, और परिवार के सदस्यत एक दूसरे के प्रती सम्मान और प्रेम से भर जाएंगे। चमतकारिक सुधार होगा, जो भी बीमारियां या शारीरिक कष्ट आपको परेशान कर रहे थे, वे अब समाप्त हो जाएंगे, लेकिन इन खुशखबरी हों का स्वागत करने के लिए आपको कुछ बातों का विशेश ध्यान रखना होगा, सबसे पहले आपके मन और घर दोन अस्थल की साफ सफाई का ध्यान रखें, आप सोच रहे होंगे कि यह देवता कौन है, यह कोई और नहीं, स्वयम भगवान भोले नात और माता लक्ष्मी हैं, जो साधु संतों के रूप में आपके घर आ सकते हैं, भगवान किसी भी रूप में आकर आपकी परीक्षा ले स वे आपको ऐसा संदेश या ज्यान देने आ सकते हैं, जो आपके जीवन को एक नई दिशा दे सकता है, दोस्तों यह समय आपके लिए बहुत महत्व पूर्ण है, आपके जीवन में धन की वर्षा होगी, परिवार में प्रेम बढ़ेगा और आपका स्वास्थ्य बहतर होग लेकिन इसके लिए आपको अपने विचारों को सकारात्मक और अपने घर को स्वच्छ रखना होगा, अगर आपको यह जानकारी उप्योगी लगी तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें, साथ ही कमेंट में जै भोलेनात और जै माता लक्ष जरूर लिखें दोस्तों, आज हम आपके लिए एक ऐसी अनोखी जानकारी लेकर आए हैं, जो आपके जीवन की सभी परेशानियों का समाधान कर सकती है, अगर आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखेंगे, तो आपका जीवन पूरी तरह से बदल सकता है, यह बात या रखें और लिख कर भी रख लें, आपको बस दो विशेश चीजें अपने पास रखनी हैं, और आपका हर दुश्मन परास्त हो जाएगा, आपकी जिन्दगी में इतनी खुशियां और काम्याबी आएंगी, कि दुनिया आपके सामने जुक जाएगी, यह दो चीजें इ आपका जीवन पहले जैसा बिलकुल नहीं रहेगा, यह पूरी तरह से बदल जाएगा, दोस्तों, यह दो चीजें आपको हमेशा अपनी जेब में रखनी होंगी, तब ही आप उनके अद्भुत लाभ देख पाएंगे, लेकिन यह बात बेहत गोपनी है, किसी को इसके बार के साथ सांझा ना करें, अगर आप प्रभुश्री राम के सच्चे भक्त हैं, तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें, और कमेंट बॉक्स में जय श्री राम पांच बार अवश्य लिखें, अब हम बात करेंगे उन दो खास चीजों की जोतिश शास्त्र के अनुसार, अगर आपको सफलता और समरिध्ध के शिखर पर पहुँचा देगा, यह घटना आपको राजा बना सकती है, आपके पास धन की वर्शा होगी, और आपका जीवन राजा जैसा हो जाएगा, लेकिन आपको अपने दुश्मनों से सावधान रहना होगा, खास कर जिनका नाम आर अक करते हैं, दोस्तों, अब समय आ गया है कि आप अपने जीवन को पूरी तरह बदलें, चांदी का सिक्का और पांच चावल के दाने अपनी जेब में रखें, और फिर देखें, कैसे आपकी किस्मत चमकती है, माता लक्षमी की कृपा से आपको धन सम्रिध्धी और में बहतरीन सुधार मिलेगा, ध्यान रखें, इस जानकारी को गुप्त रखना है, यह आपके जीवन की दिशा बदलने वाली जानकारी है, और इसे किसी और के साथ सांझा करना आपके लिए हानिकारक हो सकता है, अब वह समय आ गया है जब आपके जीवन में एक बहुत सामना पूर्ण होने वाली है, आप यह जान ले कि आज शाम 3 बज कर 29 मिनट के बाद मातारानी स्वयम आपके जीवन में प्रवेश करेंगी, और आपके हर दुख तकलीफ को समाप्त कर देंगी, इस वक्त आप जो भी सपने देख रहे हैं, वह मातारानी की कृपा से साकार ह होने वाले हैं, लेकिन ध्यान दें, मातारानी किसी भी रूप में आपके सामने आ सकती हैं, ऐसा माना जाता है कि देवी देवता हमारे जीवन में कभी भी किसी भी रूप में आकर हमारी परीक्षा लेते हैं, इसलिए यदि आप यह संकेत पहचानने में चूक गए, तो बड़ी से बड़ी मनो कामनाएं पूर्ण हो जाएंगी। आपको यह भी ध्यान रखना होगा कि अगले 72 घंटों के भीतर आपको कुछ काम नहीं करने चाहिए। वरना मातारानी आपसे रूठ जाएंगी और उनकी कृपा आपके जीवन से हमेशा के लिए उठ जाएगी। य यह समय आपके लिए बेहद महत्व पूर्ण है क्योंकि देवी लक्ष्मी और भगवान शिव का आशीरवाद आपके उपर है। यह दुरलब संयोग 499 सालों बाद बना है और इसका लाब उठाने का यह सुनहरा मौका आपके पास है। अगर आपको सपने में कोई व्रिक् अवसर को खो देंगे। इसी प्रकार यदि आपको सपने में सांप दिखाई देते हैं तो यह संकेत है कि कुछ बड़ी चुनौतियां आपके जीवन में आने वाली हैं। लेकिन अगर आपसे काम लेंगे तो आपको बहुत बड़ी-बड़ी कामियाबी मिलेगी। दोस्तो आपका जिंदगी में बड़ा बदलाव आने वाला है। लेकिन दोस्तों यदि आप इन संकेतों को समझने में चूप गए तो आपको पच्छताना पड़ सकता है। आपके जीवन में उथल-पुथल मच सकती है और आप शांती से जीने का अवसर खो सकते हैं। इसलिए आप यह संदेश सुनना शुरू करें। मैं आपसे निवेदन करता हूं कि एकांत जगह पर जाकर ध्यान से इसे सुनें और उस मंत्र का जाप करें जिसे हम आपको बताने वाले हैं। यह मंत्र आपके जीवन से राहू और केतु के बुरे प्रभावों को समाप्त कर देगा और आपके जीवन में माता लक्ष्मी जी और भगवान श्री राम का योग स्थापित होगा। यह मंत्र है A.U.M. हम हनुमते नम। A.U.M. बागेश्वरी हूम फट स्वाहा। इस मंत्र का पांच बार जाप करें और फिर वीडियो को ध्यान से देखें। जो लोग इस संद इवन में बहुत कठिना या जेली हैं। लेकिन अब आपका समय बदलने वाला है। आपकी मेहनत और धैर्य का फल आपको जल्द ही मिलेगा। लेकिन ध्यान रखें। कुछ बातें आपको हमेशा अपने तक ही सीमित रखनी चाहिए। पहला कभी भी अपने सपनों को दूस का पालन कर रहे हैं तो इसे भी गोपनिय रखें। यह उपाय तभी फलदाई होगा जब इसे गुप्त रखा जाएगा। दोस्तों आपने यह तो सुना ही होगा कि जो मंत्र पूजा या उपाय गोपनिय रखे जाते हैं। वे ही सबसे ज्यादा असरदार होते हैं। जितन से गुप्त ही रखें। आज के इस वीडियो को देखना आपके लिए बहुत ही महत्योपूर्ण साबित होगा। इसे आप किसी एकांत जगहे पर जाकर पूरी शान्ती के साथ देखें। क्योंकि आज एक-एक ऐसा अद्भुत संयोग बना है जो आपकी किस्मत को बदल सकत है। आपकी कुंडली में जो भी ग्रह योग विद्यमान है वे अब आपके पक्ष में होंगे। भगवान स्वयम आपके द्वार पर आएंगे। आपके जीवन की परीक्षा लेने तीन ऐसे व्यक्ति आपकी जिंदगी में आएंगे जो आपको सफलता के शिखर तक ले जा है। जब हमारे पुन्य समाप्त हो जाते हैं तो हमारे जीवन में समस्याएं आने लगती हैं। इसलिए हमेशा यह ध्यान रखें कि कभी किसी के साथ छलकपट ना करें। क्योंकि दूसरों को दुख देने वाले लोग खुद अपने विनाश का कारण बनते हैं। भगवान जीत हमेशा सत्य की ही होती है। यदि आप इन विचारों से सहमत हैं तो कमेंट में जय श्री कृष्ण अवश्य लिखें। अब हम आपको बताते हैं कि आने वाले समय में आपके जीवन में क्या बड़ा चमतकार होने वाला है। आज के समय में लोग एक दूसरे से इरश्य करते हैं। जब। आपकी जिद और आपके संकल्प की वजह से आप जो भी काम ठान लेते हैं उसे पूरा करके ही मानते हैं। लेकिन जब आप सफल हो जाते हैं तो कुछ समय बाद आप उसकी करना बंद कर देते हैं जिससे परेशानिया फिर से आने लगती हैं। इस समय आपके जीवन में शेश गुण है कि आप जल्दी किसी पर विश्वास कर लेते हैं और उन्हें अपने दिल की सारी बातें बता देते हैं। लेकिन अगले 24 घंटे बहुत महत्व पूर्ण हैं। इसलिए जो भी निर्णय ले उसे किसी के साथ सांझा ना करें। यह समय आपके लिए बहुत ही भाग्यशाली है और यही निर्णय आपको जीवन के शिखर पर पहुँचा सकता है। साथ ही आप बहुत जल्दी गुस्सा हो जाते हैं जिससे कई बार आप गलत निर्णय ले ले लेते हैं। इसलिए अगले 24 घंटों तक अपने गुस्से पर नियंतरन रखें और किसी भी काम को शांत मन से करें। इससे आपको सफलता मिलेगी और आप धोखे बाज लोगों से भी बच पाएंगे। दोस्तों यह समय आपके लिए और आपके परिवार के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इस समय को किसी गलत दिशा में व्यर्थ ना करें बलकि इसे अपने लक् ला रही है और मा लक्ष्मी का आशीरवाद आपको माला माल बनाएगा। अब वह समय आ चुका है जिसका आपको वर्षों से इंतजार था। आपकी कुंडली में देवी देवताओं की कृपा है और अब आपके जीवन की हर मनोकाम ना पूरी होगी। आज का दिन पेत्र में आपके लिए विशेश रूप से फलदायक रहने वाला है। आपने जिस प्रकार से अपनी योजनाओं पर काम किया है अब उसका प्रतिफल मिलने का समय आ गया है। आपकी योजनाएं ना केवल सफल होंगी बलकि यह आपकी प्रतिभा और अनुभव का प्रमान लेने की क्षमता की सराहना होगी। इस दौरान आप किसी नई योजना या परियोजना पर काम कर सकते हैं जो भविश्य में अधिक फायदे मन साबित होगी। आपकी टीम भी आपके नित्रित्व का अनुसरन करेगी और आपके सुझावों पर अमल करेगी। यह वह समय है जब आपकी भूमिका एक मार्ग दर्शक और प्रेरक के रूप में उभर कर सामने आएगी। किसी भी कठिनाई का सामना करने के लिए आप पूरी तरह से तैयार रहेंगे और इसका समाधान भी आप कुशलता से करेंगे। आज आप आप अपने अनुभव और विशेश यता का उपयोग कर ऐसा कार्य करेंगे जिससे आपके आसपास के लोग आश्चर्य चकित होंगे। यह कार्य आपके लिए सामान ने हो सकता है। लेकिन दूसरों के लिए यह प्रेरणा दायक और अद्वितिय होगा। आपकी रचनात्मक्ता और नवाचार से भरा हुआ द आपका अनुभव आपको ना केवल पेशेवर जीवन में मदद करेगा बलकि इससे आपकी व्यक्तिगत पहचान भी मजबूत होगी। लोग आपके निर्णयों और कार्य शैली से प्रभावित होंगे और आपको एक नेता के रूप में देखेंगे। आज के दिन आपको कि अप्रत्याशित स्रोथ से धन प्राप्ति की संभावना है। यह धन आपकी योजना में नहीं था, लेकिन यह आपको ऐसे समय पर मिलेगा जब इसकी सबसे अधिक आवश्यक्ता होगी। यह धन किसी पुरानी निवेश योजना उपहार या किसी पुराने दायत्व के अधिति को सुधार सकता है, बलकि आपको भविश्य के लिए भी एक मजबूत वित्तिय आधार प्रदान कर सकता है। धन का यह सोत आपको वित्तिय स्वतंत्रता की ओ एक कदम और आगे बढ़ाएगा। आप इस धन का निवेश कर सकते हैं या अपने किसी कार्य में इसका उपयोग कर सकते हैं जो आपको दीर्ग कालिक लाब दे सके। आपका वैवाहिक जीवन भी आज काफी सकारात्मक रहेगा। जीवन साथी के साथ आपका संबंध और भी मजबूत होगा। उनका समर्थन और सहयोग आपके लिए मानसिक, शान्ति और पूर्ण रहेगा। यह संभव है कि आप दोनों के बीच कुछ मुद्दों पर चर्चा हो, लेकिन यह चर्चा आपके रिष्टे को और भी गहरा बनाएगी। उनका सानिध्य ना केवल आपको प्रेरित करेगा, बलकि आपके आत्म विश्वास को भी बढ़ाएगा। कुछ सही चल रहा होगा। लेकिन परिवार के भीतर कुछ असंतोश और मनमुटाव हो सकता है। परिवारिक सदस्यों के बीच तालमेल बनाए रखना आपके लिए एक चुनौती पूर्ण कार्य हो सकता है। उनके बीच कुछ मतभेद या असहमती उत्पन्न हो सकती है, ज आपको मध्यस्थता करनी पड़ सकती है। आप अपने अनुभव और समवाद कौशल का उपयोग करके उन्हें एक साथ लाने का प्रयास करेंगे। परिवार के सभी सदस्यों की भावनाओं का सम्मान करना और उनकी बातों को ध्यान से सुनना आपके लिए जरूरी बलकि आपकी प्रतिष्ठा भी बढ़ेगी जो विद्यार्थी विदेश जाकर अपनी शिक्षा प्राप्त करना चाहते हैं। उनके लिए यह दिन विशेश रूप से महत्व पूर्ण है। उन्हें अपने प्रयासों को और अधिक तेज करने की आवश्यक्ता होगी। अश्यक्दस्तावेजों पर ध्यान केंद्रित करना होगा। विद्यार्थियों को अपने लक्षों की प्राप्ति के लिए अतिरिक्त प्रयास करने होगे। उन्हें अपनी योग्यता और क्षमता का आकलन करते हुए विदेश में अध्ययन के अवसरों को समझना होगा और उसके अनुसार तैयारी करनी होगी। यह समय उनके करियर की दिशा को तैय करने का है, इसलिए उन्हें किसी भी प्रकार की लापरवाही नहीं करनी चाहिए। विदेश में शिक्षा ग्रहन करना एक बड़ी उपलब्धी है, लेकिन इसके लिए पूरी तरह से समर्पन और अनुशासन की आवश्यक्ता होती है। बलकि व्यक्तिगत जीवन में भी नई दिशा दिखाएगा। आपके आत्म विकास का यह चरण आपको मानसिक और भावनात्मक रूप से सशक्त बनाएगा। इससे आपको जीवन के विभिन पहलूओं में बेहतर संतुलन बनाए रखने में मदद मिलेगी। आत्म चिंतन आपको अपनी कमजोरियों को पहचानने और उन्हें सुधारने का अवसर देगा। साथ ही आपको अपनी ताकतों का सही उपयोग करने के लिए प्रेरित करेगा। आपके कार्यों और निर्णयों के परिणाम स्वरूप आज आपकी सामाजिक प्रतिष्ठा में भी व्रिध्धि होगी। आज का दिन आपके लिए सीखने और आत्म विकास का प्रतीक होगा। हर व्यक्ति के जीवन में ऐसे दिन आते हैं जब वह कुछ नया सीखता है और वह शिक्षा आगे चलकर उसके विकास में महत्वपूर्ण भूमी का निभाती है। आज का दिन आपके लिए विशेश रूप से इसी प्रकार का है। कुछ नया सीखना आपके लिए व्यक्तिगत और पेशेवर। दोनों जीवन में उप्योगी साबित हो सकता है। सीखना केवल स्कूल या कॉलेज तक सीमित नहीं होता। यह जीवन भर चलने वाली प्रक्रिया है जिसमें आप हर दिन कुछ ना कुछ नया सीख सकते हैं। नए अनुभव, नई परिस्थितियां और नई चुनोतियां हमेशा हमारे सामने आती हैं और इनसे हमें सीखने का म मौका मिलता है। सीखने का महत्व जीवन के हर पहलू में लागू होता है। चाहे वह आपकी नौकरी हो, व्यक्तिगत जीवन हो, रिष्टे हो या फिर आपकी आंतरिक शान्ती सीखने का दायरा बहुत बड़ा होता है। यह आपको जीवन की कठिनाईयों का सामना करने के तैयार करता है और एक बेहतर व्यक्ति बनने में मदद करता है। व्यावसायग जीवन में सीखना यदि आप किसी नौकरी में कार्यरत हैं, तो आज आपको कुछ ऐसा सीख, खने का मौका मिल सकता है, जो आपके काम में सुधार लाएगा। हो सकता है कि आपके काम में नई तकनीकों का उपयोग हो या फिर आपको किसी नई जिम्मेदारी का सामना करना पड़े। यह बदलाव शुरुआत में आपको मुश्किल लग सकता है। लेकिन जब आप इसे समझने और अपनाने लगेंगे तब यह आपके करियर के लिए एक महत्वपूर्ण कदम साबित आज का दिन आपको आत्म चिंतन करने और यह सोचने का मौका देगा कि आप कैसे बहतर इंसान बन सकते हैं। हो सकता है कि आप अपने व्यवहार, द्रिष्टिकोंड या आदतों में कुछ बदलाव करें जो आपको व्यक्तिगत रूप से विकसित होने में मदद करेंगे। सीखने के कई तरीके होते हैं, जैसे कि अनुभवों से सीखना, पढ़ाई से सीखना और दूसरों से समबाद करके सीखना, अनुभव से सीखना। जी, जीवन के अनुभव हमें सबसे ज्यादा सिखाते हैं। चाहे वह सफलता हो या असफलता, हर अनुभव से कुछ न आज का दिन आपको कुछ ऐसे अनुभव दे सकता है जो भविश्य में आपके लिए मार्ग दर्शक बनेंगे। जब आपके पास बहुत सारे कार्य होते हैं और समय सीमित होता है तो यह स्वाभाविक है कि आप तनाव महसूस करें। ऐसे में यह आवश्यक होता है कि आप अपने मानसिक स्वास्थ्य का ध्यान रखें और खुद को संतुलित रखें। कार्य का दबाव आपके कार्यस्थल पर अधिक काम का बोज आपको परेशान कर सकता है। जब आप अधिक कार्य करते हैं तो आपका ध्यान बंट सकता है और आप अपने कार्यों को ठीक से नहीं कर पाते। यह स्थिती तनाव को और बढ़ा सकती है। के काम कर पाएंगे अपने लिए समय निकाले चाहे वह एक छोटी सी तहलील हो या ध्यान करना यह आपकी मानसिक स्थिति को सुधारने में मदद करेगा मनोबल बढ़ाने वाले कार्य ऐसे कार्य करें जो आपके मन को शांत करें जैसे कि पढ़ना संगीत सुनना या योग करना आज आपको अपने निर्णयों के प्रति सोच समझ कर कदम उठाने की आवश्यक्ता है निर्णय लेने की प्रक्रिया जीवन में अत्यंत महत्व पूर्ण होती है और यह आपके भविष्य को प्रभावित कर सकती है जब आप निर्णय लेते हैं तो आपको कुछ महत्व सुनने में मदद मिलेगी विभिन्न विकल्पों पर विचार करें एक से अधिक विकल्पों पर विचार करें